नमस्कार, मैं Narendra vishwakarma आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ। lok shikshan sanchalanalaya का बड़ा आदेश, ek shala ek parisar में atithi shikshak vyavastha, बहुत सारे atithi shikshak होंगे बाहर। जी हाँ, आज हम इस वीडियो में इस महत्वपूर्ण आदेश के बारे में बात करेंगे जो lok shikshan sanchalanalaya द्वारा जारी किया गया है। तो जल्द पहुँचते हैं आदेश की ओर, देखते हैं महत्वपूर्ण आदेश। तो देख सकते हैं यह आदेश कार्यालय संयुक्त संचालक लोक शिक्षण संभाग सागर का है, जो 26 जून 2024 को जारी किया गया है। इसमें lok shikshan sanchalanalaya के आदेश का हवाला दिया गया है जो 4/1/2022 को जारी किया गया था, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। विषय शासकीय विद्यालयों एकीकृत शालाओं में अध्यापन व्यवस्था सुनिश्चित करने बाबत संदर्भ lok shikshan sanchalanalaya Madhya Pradesh Bhopal का आदेश क्रमांक ये दिया गया है, ऑब्लिक समग्र शिक्षा ऑब्लिक atithi shikshak oblique 2022 oblique 22 Bhopal दिनांक 4/1/2022 को जारी किया गया था। इसमें बताया गया है उपरोक्त विषयांतर्गत संदर्भित आदेशानुसार स्वीकृत शालाओं में संसाधनों के युक्तियुक्त उपयोग को दृष्टिगत एकीकृत विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों के द्वारा अध्यापन कार्य कराए जाने के संबंध में आवश्यक निर्देश प्रदान किए गए थे। एकीकृत हाई स्कूल हायर सेकेंडरी स्कूलों में स्वीकृत पद संख्या के संबंध में संदर्भित आदेशानुसार अध्यापन व्यवस्था सुनिश्चित करने संबंधी निर्देशों का जिला अंतर्गत विद्यालयों में कड़ाई से पालन कराया जाना सुनिश्चित करें। इन एकीकृत विद्यालयों में संदर्भित पत्र अनुसार ही स्वीकृत पद संख्या के विरुद्ध कार्यरत नियमित शिक्षकों के उपरांत शेष रिक्त पदों पर मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग लोक लोक shikshan sanchalanalaya Bhopal की निर्देश प्राप्त होने पर सत्र 2024-25 में विहित प्रक्रिया का पालन करते हुए atithi shikshak शिक्षक रखे जाएँगे। किसी भी विद्यालय में मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग ऑब्लिक lok shikshan sanchalanalaya Madhya Pradesh Bhopal के निर्देशों नियमों के विरुद्ध atithi shikshak रखे जाने पर संबंधित संस्था प्रधान या संकुल प्राचार्य या आहरण संवितरण अधिकारी व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी माने जाएँगे तथा उनके विरुद्ध अपात्र atithi शिक्षकों की मानदेय राशि वसूल एवं अनुशासनात्मक कार्यवाही नियमानुसार सुनिश्चित की जाएगी। यदि जिले में विद्यालय बार स्वीकृत कार्यरत एवं रिक्त पदों की मध्य प्रदेश एजुकेशन पोर्टल पर त्रुटिपूर्ण जानकारी प्रदर्शित हो रही है तो जिला शिक्षा अधिकारी विद्यालय स्वीकृत कार्यरत एवं रिक्त पदों की जानकारी का सत्यापन कराकर पोर्टल पर सुधार किया जाना सुनिश्चित करें। तो ये लोक शिक्षण संभाग लोक शिक्षण संभाग सागर का बड़ा आदेश है। इसमें lok shikshan sanchalanalaya के द्वारा जो बाईस चार एक दो हज़ार बाईस को आदेश जारी किया गया था, इसका हवाला दिया गया है। इसमें बताया गया है, कुछ निर्देश दिए गए हैं कि कहाँ पर किस प्रकार अतिथि शिक्षक की व्यवस्था की जानी है। कहने का तात्पर्य है, यदि विद्यालय ek shala ek parisar के तहत आता है तो इसमें कुछ निर्देश दिए गए हैं, आप चाहे तो इस आदेश को पढ़ सकते हैं। ek shala ek parisar योजना के क्रियान्वयन के फलस्वरूप बड़ी संख्या में माध्यमिक विद्यालय एवं हाई स्कूल जो पूर्व से पृथक पृथक संचालित थे, अब एकीकृत रूप में संचालित हैं। कहने का तात्पर्य है, जो छः से दस तक पहले स्कूल यदि एक ही परिसर में लग रहे हैं तो अलग-अलग संचालित होते थे, अब ऐसे विद्यालय में छः से दस तक एक ही साथ संचालित किए जाएंगे और छः से दस तक जो विद्यालय हैं उनमें जो हाई स्कूल का शिक्षक होगा वह छः से दस तक पढ़ाएगा और वहाँ पर माध्यमिक में अलग से शिक्षक की भर्ती नहीं की जाएगी। युक्त एकीकृत व्यवस्था लागू होने से माध्यमिक और हाई स्कूल में पूर्व से पदस्थ एवं एकीकृत विद्यालयों के शिक्षक के रूप में कार्यरत हैं एवं संसाधनों की युक्तियुक्त उपयोग के दृष्टिगत एकीकृत विद्यालयों में कार्यरत ऐसे समस्त शिक्षकों द्वारा कक्षा छः से दस तक की कक्षाओं में समान रूप से अध्यापन कराया जाएगा। तो जैसे कि हमने आपको बताया कि यदि कोई शिक्षक कक्षा दसवीं का है तो वह कक्षा छः से दस तक कार्यरत कर रहेगा, अर्थात छः से दस तक की क्लासें में पठन पाठन का कार्य कराएगा। यह एकीकृत या ek shala ek parisar के आदेश के तहत है जो lok shikshan sanchalanalaya द्वारा आप देख रहे हैं आदेश जारी किया गया है। पूर्व प्रावधान अनुसार माध्यमिक विद्यालयों की न्यूनतम तीन शिक्षक एवं हाई स्कूल में न्यूनतम छः शिक्षकों के स्थान पर ऐसे एकीकृत छः से दस शालाओं में न्यूनतम छः शिक्षक ही उपलब्ध होंगे। पहले क्या होता था कि यदि विद्यालय ek shala ek parisar के तहत है तो माध्यमिक में छः से आठ तक जो विद्यालय की भर्ती होती थी वह तीन होती थी और हाई स्कूल में नौ और दस के लिए विद्या atithi shikshak या गवर्नमेंट शिक्षक की भर्ती छः होती थी। किंतु यदि वह एक शिक्षक ek shala ek parisar के तहत आता है तो वहाँ पर टोटल जो शिक्षकों की संख्या हो भर्ती होगी वह छः होगी। कक्षा छः से आठ तक कोई भी atithi shikshak या परमानेंट शिक्षक की भर्ती नहीं होगी। समस्त एकीकृत शाला में जहाँ व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षक पदस्थ हैं उनके द्वारा कक्षा छः से आठ तक कक्षाओं कक्षा छः से बारह तक की कक्षाओं में अध्यापन कार्य किया जाएगा। कहने का तात्पर्य यदि विद्यालय छः से बारह तक संचालित है तो जो बारहवीं क्लास ट्वेल्थ का शिक्षक होगा वह छः से लेकर बारह तक के पठन पाठन का कार्य कराएगा। इसी प्रकार यदि विद्यालय एक से आठ तक का है तो जो आठवीं का शिक्षक होगा, आठवीं में पदस्थ होगा atithi shikshak, परमानेंट शिक्षक, वह पहली से पाँचवीं तक की कक्षा में भी पठन पाठन का कार्य कराएगा। इस आदेश में स्पष्ट तौर पर बताया गया है और जो पीरियड की संख्या होगी वह निर्धारित की गई है, छः पीरियड निश्चित किए जाते हैं। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए।
और इस आदेश में यह भी सुनिश्चित किया गया है कि इस आदेश का कड़ाई से पालन किया जाना है और यदि यहाँ गलत तरीके से भर्ती अतिथि शिक्षक की होती है तो शाला प्रमुख है, संकुल प्राचार्य और जिला शिक्षा अधिकारी पर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। साथ ही साथ जो अधिकारी वेतन आहरण करवा करता है, करवाता है, उस पर भी अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। तो इस कारण से लगभग बहुत से सारे अतिथि शिक्षक बाहर हो जाएंगे, क्योंकि ऐसे कई विद्यालय हैं जो ek shala ek parisar के तहत संचालित थे और वहाँ पर माध्यमिक और हाई स्कूल में दोनों जगह पर अतिथि शिक्षक की व्यवस्था की गई थी। तो इस कारण से बहुत से अतिथि शिक्षक इस आदेश के तहत बाहर होने वाले हैं। नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे, जय श्री राम।